हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आए हैं बहुत दिनों के बाद अपने खेत पर। हम एक हफ्ता पहले आए थे और आज सैटरडे है, आज हम फिर आए हैं। तो ये देखिए, ये खाद है जो हमारे सागवान के पेड़ों में डाली जाएगी। बहुत सारा कीड़ा उसमें लग गया है दोस्तों, पूरे पेड़ खराब हुए जा रहे हैं। तो ये खाद है, इसको 24 घंटा पहले मिलाया जाता है, रख दिया जाता है और 24 घंटे के बाद इसको डाला जाता है। तो ये जो सारी दवाइयाँ हैं, तीन चार दवाइयाँ रहती हैं, वो एक साथ मिलाई जाती हैं और मिलाने के बाद इसको, इस बोरी को अच्छे से बांध दिया जाएगा और 24 घंटे के लिए इसको यूं ही छोड़ दिया जाएगा। 24 घंटे के बाद ये दवाई डाली जाती है। तो पेड़ बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं, उधर हम लोग ध्यान नहीं दे पाए हैं पेड़ों पर और अब आए हैं तो देख रहे हैं कि पेड़ चल नहीं पा रहे हैं, वो बढ़ नहीं रहे हैं, रुक गए हैं बढ़ना। तो इसी वजह से दवाई डालनी बहुत ज़रूरी है। अगर हम दवाई नहीं डालेंगे तो ये सारे पेड़ हमारे बेकार हो जाएंगे। एक एक पेड़ बड़ी मेहनत से लगाए गए थे और बड़ी मेहनत से इनकी सिंचाई भी हुई थी। अब ये काफ़ी बड़े हो चुके हैं और अब इसमें कीड़ा लग गया है, तो दवाई डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। तो हम आए हैं खेत पे, हमने सोचा आप लोगों को भी दिखा देते हैं। अभी हम आपको दिखाएंगे खेत अपना। तो ये इसी तरह का कुछ प्रोसीजर रहता है इसका, इस दवाई का। ऐसे ही ये इसकी बोरी को बांध दिया जाएगा और 24 घंटे के लिए ऐसे ही रख दिया जाएगा। तो ये द, ये दवाई ये खेत पे ही रखी रहेगी, ये खाद है और ये यहीं रखी रहेगी। 24 घंटे के बाद इसको पूरा मज़दूरों के द्वारा डलवाया जाएगा। दोस्तों, दो बोरियां हैं खाद की, पेड़ भी बहुत ज़्यादा थे इसलिए दवाई दो बोरी मंगवाई गई है और यही दवाई डाली जाएगी। इसको डालने से कीड़ा मर जाएगा, हमारे पेड़ सही हो जाएंगे, तो इसीलिए ज़रूरी रहता है दोस्तों। ये देखिए दूसरी बोरी है, इसको भी मिक्स कर दिया गया है और इसको भी अच्छे से बांध दिया जाएगा। बांधने के बाद इसको भी रख दिया जाएगा और ये सारी दवाइयाँ कल डाली जाएंगी। हम आपको अपने पेड़ भी दिखा देते हैं कि हमारे पेड़ कैसी हालत में हैं और हमारे खेत में मटर भी फलियां दे रहा है, चने भी अच्छे से आ चुके हैं। हम आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे अपने चने और मटर, जितनी भी चीज़ें हमारे खेत में हो रखी हैं हम सब आपको बाद में दिखाएंगे। इस वीडियो में हम सिर्फ आपको ये खाद ही दिखा रहे हैं कि कौन-कौन सी खादें होती हैं जो कि इसमें डाली जाती हैं। बहुत सारा झाम रहता है दोस्तों। तो ये kheti kisani का काम बड़ी मेहनत का है और इसमें बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखी जाती हैं। अगर ध्यान ना दिया जाए तो ये पेड़ पौधे सभी ख़राब हो जाते हैं और बहुत सारा जंगल भी हो रखा है खेत में। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा घास है। और ये जो पेड़ बड़े-बड़े से दिखाई दे रहे हैं ये सागवान के पेड़ हैं, इसमें कीड़ा लगा हुआ है, ये चल नहीं पा रहे हैं, ख़राब हुए जा रहे हैं, इसलिए दवाई डालनी ज़रूरी है। हमने मज़दूर भी डाल दिए हैं जो कि खेत की सफाई कर रहे हैं।
इतना आसान नहीं है, इतनी जल्दी सफ़ाई भी नहीं हो पाएगी, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा।